चतुर्थी का व्रत भगवान गनेश को समर्पित है पता दें आपको हर महीने की क्रिश्न पक्ष और सुख्ल पक्ष को गनेश चतुर्थी मनाई जाती है जब गनेश चतुर्थी मंगलवार के दिन पढ़ती है तो वो अंगारकी चतुर्थी कहलाती है और इस पार ये गनेश चतुर्थी 28 चनवरी यानि की कल के दिन पढ़ रही है मंगलवार को अंगा रखी चतूर्थी है इससे संकष्टी चतूर्थी भी कहा जाता है इस देन विशेश रोज से भगवान गनेश की पूजा अर्चनाक करने से विक्ति के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं हिंदुधर में सभी देवी देवताओं और शुब कार्यों में सबसे पहले भगवान गनेश की ही अराधना करने का विधान बताया गया है हर महीने के क्रिशन पक्ष और सुपल पक्ष को गनेश चतूर्थी के रूप में मनाया जाता है जब गनेश चतूर्थी मंगलवार को पड़े तो इसे अंगारकी चतूर्दशी कहा जाता है बता दें आप लोगों को कि इस चतूर्थी को विशेश रूप से महराश और तमिलाडू में रहने वाले लोग बहुत ज्यादा महता देते हैं और माना गया है कि शिव पुराण के अनुसार शुक्ल पक्ष की चतूर्दशी के दिन दोपहर में भगवान गनेश का जन हुआ था माता पारवती और भगवान शिव ने उन्हें पुत्र रूप में सुविकार किया था उनके प्रकट होते ही सुनसार में शुक्भता का अभास हुआ था जिसके बाद ब्रम्मदेव ने चतूर्दशी के दिन वरत को श्रेष्ट बताया गया है वहीं कहा गया है कि अगर इस दिन वरत आदी किया जाए तो इससे विक्ती कर्ज और बिमारियों से मुक्त हो जाता है और अगर मंगलवार के दिन विशेश रूप से अंगा रखी चतूर्दशी पर भगवान गयनेश की विशेश पूजा की जाए वरत आदी किया जाए तो इससे विशेश फलकी प्राप्ती हो सकती है नेक्स्ट इना इन स्प्रीच्वल से आर्दी के पोट